तो जल्दी ही आप लोगों के बीच में बेहस सीजन 3 दस तक देने जा रहा है दोस्तों आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि जन्नीफर विंगिट एंड सिवे नारंग अपने अपकामिंग प्रोजक्ट में फिर से नजर आने वाले हैं जन्नीफर विंगिट ने बेहस सीजन 1 निभाया था उन्होंने अरजुन सर्मा की भूमी का निभाने वाले कुसल टेनन के साथ में वाकई में बेहस सीजन 1 को दर्सकों का काफी जAD़ प्यार मिला था और एक बार फिर से बेहस सीजन 2 के बाद में आपने देख लिया होगा कि बेहस सीजन 2 में सिवे नारंग की काफी अची भूमी का रही थी और्डियन्स ने भरपूर सपोर्ट भरपूर प्यार दिया था लेकिन एक बार फिर से जन्नीफर विंगेट एंड उनके सहे पाटी का लाकार तो सिवे नारंग फिर से नज़राने वाले हैं सूत्रों के हवाले से खबर मिल रही है कि जन्नीफर विंगेट को इस बार दुगने का फायदा हुआ है क्योंकि दुगने का ओफर मिला है जितनी रकम उन्हें सीजन वन के लिए मिली थी और जितनी सीजन टू के लिए अब उन्हें जोड़ के इतनी रकम सीजन थी के लिए मिल रही है और जनिफर विंगिट भी काफी खोश नजर आ रही हैं क्योंकि बेहस सीजन 3 इस समय ओडियन्स की बहुत ज़दा काफी समय से फरमाईश थी और जिसमें जनिफर विंगिट ने खुद इस चीज़ का ऑफिसल खुलासा किया है आप लोगों को पूरी जानकरी बताने से पहले मैं बोलना चाहता हूं गाइज अगर आप मेरे यूटूब चैनल पर अभी नए जुड़े हैं तो क्रिपर मेरे जल्द से जल्द यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करो क्योंकि जनिफर विंगिट या टेली वीजन या सिनेमा जगत के खबरे देश दुनिया की खबर के लिए मैं हमेशा आपको एक से एक नई वीडियो लाता ही रहता हूं क्योंकि जल्दी ही जनिफर विंगिट अपने अपकामिंग प्रोजक्त में जो कमबेक कर रही है वो 22 सीजन 3 उसमें जो कि सुने में या राकी कुसल टन नन भी दोस्तक देने जा रही है हाला कि आभी तक इसीज की कुसल्टनन की तरफ से कोई भी पुस्ती हुई नहीं है लेकिन अभी टाइम बागी है और सुटिंग में भी थोड़ा से टाइम बचा है इसलिए अब देखने दिल्चस होगा कि आखिरकार क्या एक्षन लेती नज़राती है जन्निफर और कुसल्टनन की क्या भूमिका होगी जन्निफर विंगिट काफी होट और काफी बॉल्ड एक्टर है जिनकी पॉप्रेटी इस समय तीसरे आस्मन पर है क्योंकि वेब सीरीज में भी जल्दी ही नज़राएंगी कोड एम सीजन टू में भी जन्निफर विंगिट कम बैक करने जा रही है साथ ही दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सस्क्राइब कीजिए कॉमेंट करके बताई 2022 में बेहा सीजन 3 आप लोगों के बीच में कम बैक कर रहा है